हेलो स्टूडेंट्स, आज इस पाँचवें भाग में राम लक्ष्मण परशुराम संवाद के इस पाँचवें भाग में हम लोग जो एक चार चौपाई और एक दोहा बचा हुआ है उसको समाप्त करेंगे और फिर समय देखकर हम लोग इसके प्रश्नोत्तर को भी एक नज़र देख लेंगे। आप बनाएँगे इसको। पिछले भाग में अर्थात चौथे पार्ट में आपने देखा कि विश्वामित्र जी कह रहे हैं मन ही मन कि ये लक्ष्मण को ऊख का खाड़ समझ रहे हैं, ऊख का बना हुआ गुड़ समझ रहे हैं, जबकि यह लोहे का बना हुआ है। अब उसके बाद कहे लखन मुनि शीलु तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। लक्ष्मण जी कहते हैं कि हे मुनिवर, आपका शील अर्थात आपका आचरण, आपका व्यवहार को नहीं जान, कौन नहीं जानता है। विदित संसारा, सारे संसार में यह प्रसिद्ध है। माता पिता ही उऋण भय नीके, माता और पिता से से तो आप अच्छी तरह उऋण हो गए, आप मुक्त हो गए, ऋण भार उनका चुक गया। माता पिता ही उऋण भय नीके, आ गुरु ऋण रहा सोच बड़ जी के। एक गुरु का ऋण बच गया है, वही आपके मन का बड़ा सोच है, बड़ी चिंता है आपको उसकी। उन्होंने कहा था ना कि बहुत कम परिश्रम से मैं गुरु ऋण से ऋण हो जाता, इसका वध कर उसी पर व्यंग्य कर रहे हैं कि माता पिता ही उऋण भय नीके, गुरु ऋण रहा सोच बड़ जी के, सोजनु हमरे ही माथे काढ़ा। ऐसा लग रहा है जैसे उस गुरु ऋण को चुकाने का भार आपने हमारे ही माथे पर काढ़ दिया है, डाल दिया है, हटा दिया है। अर्थात ऐसा लगता है जैसे उस गुरु ऋण को चुकाने का भार आपने हमारे ही सिर पर डाल दिया है। तो क्या दिन बढ़ गए, दिन चली गए, ब्याज बढ़ बढ़ा और बहुत दिन हो भी गया, इसलिए ब्याज भी बहुत बढ़ गया होगा। आपने देखा होगा कि ब्याज पर जब हम लोग कहीं से कुछ पैसा लेते हैं तो ब्याज चुकाना पड़ता है। लक्ष्मण व्यंग कर रहे हैं कि आपके गुरुजी का जो ऋण है, आपके गुरु का, वह जो आपने हमारे सिर पर ही डाल दिया है, तो बहुत दिन हो गए, ब्याज भी बहुत बढ़ गया होगा। तो अब आनीय बेहबरिया बोली, अब आप आनीय अर्थात लाइए, बेहबरिया किसी व्यापारी को, बोली अर्थात बुलाकर, अब आप किसी व्यापारी को बुलाकर ले आइए। तुरंत देव मैं थैली खोली, तुरंत देव मैं तुरंत दे दूँगा, थैली खोली, पैसे की जो गठरी है थैली, उसको खोलकर मैं तुरंत दे दूँगा। यह भी बहुत बड़ा व्यंग्य था, क्योंकि वो तो गुरु ऋण की बात कहीं और से कर रहे थे और लक्ष्मण कहते हैं कि अच्छा आपका गुरु ऋण रह गया है, जो बड़ी चिंता है आपको, आप किसी व्यापारी को बुला लीजिए, मैं तुरंत थैली खोलकर आपको दे दूँगा।
सुनि कटु वचन कुठार सुधारा, और ऐसा वचन सुनकर परशुराम जी ने कुठार सुधारा, फिर से अपने फरसे को संभाल लिया। हाय हाय सब सभा पुकारा। इसके कारण जब लोगों ने देखा कि परशुराम जी कुठार उठाकर और वध करने वाले हैं तो हाय हाय सारी सभा जितने राजागण थे सभी लोग हाय हाय करने लगे, हाय हाय सब सभा पुकारा। और लक्ष्मण जी बाज नहीं आते, वो कहते हैं भृगुवर परसु दिखाबहु मोही। हे भृगुवर, हे परशुराम जी, आप मुझे फरसा दिखा रहे हैं। विप्र विचारी बचौ नृप द्रोही, विप्र विचारी ब्राह्मण जान करके, मैं आपको ब्राह्मण समझ कर बचाऊं, अर्थात बचा रहा हूं, छोड़ रहा हूं नृप द्रोही, राजा से द्रोह करने वाले को। अर्थात आप राजा से द्रोह करने वाले हैं, फिर भी मैं आपको छोड़ रहा हूं, बचा रहा हूं। ये केवल विप्र जानकर, ब्राह्मण समझकर। मिले न कबहूं सुभट रन गाढ़े, मिले न कबहूं, कभी नहीं मिले हैं सुभट माने अच्छे वीर, रण गाढ़े, गाढ़े रणभूमि में, अर्थात कहूँ किसी बहुत बड़े युद्ध में आपको किसी महान योद्धा से आपका पाला नहीं पड़ा है, किसी अच्छे वीर से आपका टकराव नहीं हुआ है। द्विज देवता घर ही के बाढ़ है। ब्राह्मण देवता जो होते हैं ना, वो घर के ही बड़े होते हैं, घर में ही वो जितना दिखा लें, आपको कभी किसी वीर से पाला आपका नहीं पड़ा है। और जब एकदम सीधा संवाद होने लग गया, तब अनुचित कही सब लोग पुकारे, और रघुपति सय नहीं लखन निवारे। तब सब लोग कहने लगे अनुचित है, अनुचित है, ऐसा कहना उचित नहीं है, ऐसा कहना उचित नहीं है। अनुचित कह सब लोग पुकारे। तब अब लास्ट में देखिए कि रघुपति सय नहीं, सय नहीं मीन्स इशारे से, राम लखनु निवारे, लक्ष्मण को उन्होंने निवारा अर्थात निवारण किया, रोका। तब श्री राम ने इशारे से लक्ष्मण को रोका। और अंत में दोहा है कि लखन उतर आहुति सरिस, लक्ष्मण का जो उत्तर था वह आहुति के समान था। एक चीज आप देखिए कि जब कभी हवन होते आपने देखा होगा तो देखते हैं आप धूप हुमाद वगैरह उसमें डालते हैं, घी की आहुति दी जाती है, तो जो अग्निकुंड में डाला जाता है उसे आहुति कहा जाता है। यहाँ उसी का बहुत अच्छा प्रयोग किया गया है कि लक्ष्मण का जो उत्तर था वह आहुति के समान था। अब भृगुवर कोप कृशानु, और परशुराम जी का भृगुवर का जो कोप था, क्रोध था, वह कृशानु अर्थात आग के समान था।
यानी लक्ष्मण जो जवाब दे रहे थे उत्तर, लखन उतर, लक्ष्मण का उत्तर आहुति सरिस, वो आहुति के समान था। आ भृगुवर कोप कृषानु, और परशुराम जी का जो क्रोध था वह आग के समान था। तो उसको बढ़त देख, जब उसको बढ़ते हुए देखा आहुति पड़ेगी तो स्वाभाविक है आग बढ़ेगा। तो परशुराम जी के क्रोध रूपी आग को लक्ष्मण के उत्तर रूपी आहुति के पड़ने से बढ़ते हुए देखकर जल सम वचन, शीतल जल के समान वचन बोले रघुकुल भानु, रघुकुल के सूर्य अर्थात श्री राम जल के समान शीतल वचन बोले। जब आग बढ़ता है तो उसको शांत करने के लिए जल की आवश्यकता होती है ना, तो इसी प्रकार जल के समान शीतल वचल वचन श्री राम ने कहा। बात तो और आगे भी होती है, फिर राम और परशुराम का संवाद होता है, लेकिन यहाँ तो हम लोगों को लक्ष्मण और परशुराम के संवाद को ही देखना था। इस प्रकार पूरे इस प्रसंग को, इसको देखने में आपने देखा कि किस प्रकार राम ने पहले प्रारंभ किया लक्ष्मण को यह कहकर कि कोई आपका सेवक ही होगा, फिर उसके बाद लक्ष्मण कूद पड़े और लक्ष्मण के साथ जो वार्ता हुई, इस सारा और कितना प्रश्नोत्तर हुआ लक्ष्मण और परशुराम से लेते हुए, और इस प्रकार से दोनों में जो वार्ता हुई उस वार्ता के आधार पर आपने देखा कि लक्ष्मण ने व्यंग्य वचनों का एकदम इस प्रकार प्रयोग किया और परशुराम को क्रोधित करने का काम उन्होंने किया। इस तरह से ये सारा प्रसंग अति उत्तम बन गया है। मेरा विश्वास है कि आप लोग समझ चुके होंगे। पहले ऑनलाइन क्लास में भी आप लोगों को इसको हमने पढ़ाया था अच्छी तरह, और इस प्रकार कौन से तर्क दिए आप देख रहे हैं कि ये पुराना धनुष था, राम ने तो इसे नया समझकर देखा था और इसके कारण यह टूट गया, इसमें उनका कोई दोष नहीं है। यही सब आपको इसमें लिखना होगा किस प्रकार से। फिर परशुराम के क्रोध करने पर राम और लक्ष्मण की जो प्रतिक्रियाएं हुई उनके आधार पर दोनों के स्वभाव की विशेषताएं बताएं। आप देख रहे हैं राम शांत स्वभाव के थे जबकि लक्ष्मण उग्र स्वभाव के थे। लक्ष्मण का स्वभाव पूरी तरह उग्र था, वे उत्तर देते थे, राम बिल्कुल उत्तर नहीं देते थे, शांत रहते थे। दोनों के स्वभाव की विशेषताओं को इसी के आधार पर आपको लिखना है। संवाद के रूप में एक लिखने के लिए फिर आता है। फिर उसके बाद लक्ष्मण ने वीर योद्धा की क्या क्या विशेषताएं बतलाई हैं। वीर योद्धा सूर समर करनी करही कहीं न जनाबही आप, इस प्रकार के जो प्रसंग हैं इन प्रसंगों से आपको उठाना पड़ेगा। मैं उत्तर इसलिए नहीं बता रहा हूं क्योंकि आपको पूरी तरह बता और समझा दिया गया है। इसका उत्तर लिखने का आप प्रयत्न स्वयं करेंगे तो ये आपके लिए अच्छा होगा। मैं अगर बता दूं उसका कोई महत्व नहीं है, तब तो मेरा पढ़ाना निरर्थक हो जाएगा। आप कितना समझ पाए हैं और उसके अनुसार आप उत्तर लिख सकेंगे। फिर जब वर्ग में हम लोग जमा होंगे तो फिर देखेंगे। भाव स्पष्ट करने के लिए जितने भी दोहे दिए गए हैं, बिहस लखन बोने मृदुबानी, अहो मुनीस महाभटमानी, ये सारा मैं चूँकि प्रत्येक चौपाई का, प्रत्येक दोहे का मैं अर्थ स्पष्ट करते गया हूँ, इसलिए इसका भावार्थ भी आपको ही स्पष्ट करना है। मैं इसको फिर से रिपीट नहीं करूँगा। और इसमें जो व्यंग्य है, हाँ, अलंकार आप नाइन्थ क्लास में पढ़े हैं, इसमें अलंकारों का प्रयोग बहुत हुआ है। अनुप्रास अलंकार, रूपक अलंकार, उपमा अलंकार, ये सारी अलंकार भी इसमें हैं। उन अलंकारों को भी आप देखते चलेंगे। और फिर जब हम लोग वर्ग में होंगे तो फिर इसके प्रश्नोत्तर को जो आप लोगों ने तैयार कर रखा होगा, जो आप लोगों का होमवर्क।